सोशल मीडिया पर एक अजीब सी खींचतान देखने को मिल रही है। हाल ही में सोशल मीडिया पर कैरी मिनाटी काफ़ी ट्रेंड कर रही हैं। कैरी मिनाटी एक फेमस यूट्यूबर है और अपने video YouTube versus TikTok the end को लेकर वो काफ़ी विवादों में आए थे, क्योंकि इसमें उन्होंने आमिर सिद्दीकी जो कि टिकटॉक स्टार हैं उन्हें बुरे तरीके से रोस्ट किया था और यहाँ तक कि उन पर पर्सनली comment भी किए थे। इसके बाद यूट्यूब ने ये वीडियो हटा दिया था और कहा था कि ये वीडियो पॉलिसी के अगेंस्ट है। कैरी मिनाटी इस वीडियो को हटाए जाने के बाद काफ़ी दुख में थे और उन्होंने अपने इस वीडियो को लेकर सफाई भी दी थी और कहा था कि मुझे ये नहीं पता कि आखिरकार मेरा वीडियो क्यों हटाया गया है। इसके कुछ दिनों बाद ही कैरी मिनाटी का हाल ही में एक रैप सॉन्ग सोशल मीडिया पर धूम मचा रहा था, जिसका नाम है यलगार। रैप सॉन्ग में अभी तक के हुए सारे इंसिडेंट्स को कैरी मिनाटी ने बताया है और इस वीडियो को कैरी मिनाटी के विरोधियों के लिए एक पंच कहा जा रहा था। लेकिन अब इसी को लेकर एक और बात सामने आई है। इसके बाद आपको बताते हैं कि दरअसल हुआ क्या है। कॉमेडियन Kunal Kamra ने एक रोस्ट वीडियो बनाकर कैरी को बताया था कि रोस्ट कैसे किया जा सकता है और इसके बाद कैरी ने जवाब देते हुए यलगार नाम का एक म्यूजिक वीडियो बनाया। वो वीडियो पिछले एक हफ्ते से यूट्यूब पर टॉप ट्रेंडिंग वीडियो बना हुआ है। लेकिन अब Kunal Kamra ने ये कहते हुए वापसी की है कि कैरी मिनाटी के yalgaar song की धुन चोरी का माल है। Kunal Kamra ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि डियर कैरी फैंस, इसे प्लेजरिज्म यानी साहित्यिक चोरी कहते हैं। किसी ने बेचारे कैरी के दिमाग से धुन चुराई और दो साल पहले ही यलगार बना दिया। यूट्यूब इंडिया कॉपीराइट पर आपका क्या मत है? मेरी कहानी मुझे बतानी है पर ओरिजिनल ट्यून नहीं बनानी है। इस ट्वीट के साथ कुणाल ने मशहूर प्लेबैक सिंगर बाबू हाबी, जिन्होंने उड़ता पंजाब में चिट्टा वे, मनमर्जिया में बिजली गिरेगी और भावेश जोशी सुपर हीरो में हम हैं इंसाफ जैसे गाने गाए हैं, उन्हीं के 2016 में आए गाने बेबो कांता का वीडियो भी शेयर किया है। जब आप इस वीडियो को सुनेंगे तो आपको कैरी मिनाटी के यलगार और इस गाने की धुन लगभग एक सी सुनाई देगी। हालांकि ये बिल्कुल सेम नहीं है, लेकिन फिर भी इसे मिला जुला कहा जा सकता है। पिछले कई दिनों से लगातार विवादों में घिर रहे कैरी मिनाटी एक बार फिर से विवादों में आ गए हैं, जब ये बात सामने आई है कि उन्होंने किसी और के गाने की धुन चुराकर अपने सॉन्ग में लगाई है। अब ये बात कितनी सच है और कैरी मिनाटी इस बात पर क्या रिएक्शन देते हैं, ये तो उनका कुछ रिस्पॉन्स आने के बाद ही पता चलेगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.